नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका my smart class YouTube channel में। मैं हूं आपका टीचर डॉक्टर नीलेश वाला और आज हम डिस्कस करने वाले हैं twelfth science chemistry unit one solid state की एक्सरसाइज के सॉल्यूशन के बारे में। हमारा जो लास्ट वीडियो था उसमें हमने वन पॉइंट वन से वन पॉइंट नाइन तक सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर दिए थे। अब इस वीडियो में हम क्वेश्चन वन पॉइंट टेन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारा वीडियो। क्वेश्चन वन पॉइंट टेन था, calculate the efficiency of packing in the case of metal crystal for simple cubic, body center cubic and face center cubic. अब इस क्वेश्चन को हम सेपरेटली ऐसे वन बाय वन देखेंगे। लाइक पहले बात करेंगे सिंपल क्यूबिक के बारे में, फिर बॉडी सेंटर क्यूबिक के बारे में और लास्ट में देखेंगे फेस सेंटर क्यूबिक के लिए। अब ये थियरी और न्यूमेरिकल दोनों फॉर्म में ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सिंपल क्यूबिक के लिए। पहले मैं बता दूं कि packing efficiency क्या है। तो packing efficiency को बोलते हैं it is a percentage of total space filled by the particles. मतलब आपका जो क्रिस्टल है, आपका जो यूनिट सेल है, उसका जो स्पेस है वो कितना है और उसके अंदर कितने एटम ऑक्यूपाई होते हैं। packing efficiency को हम ऐसे भी बता सकते हैं कि volume occupied by the atom in unit cell divided by total volume of unit cell multiply by hundred. तो हमें जो परसेंटेज मिलेगी वो होगा packing efficiency, राइट। तो यहाँ पे हम सिंपल क्यूबिक के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे सिंपल क्यूब दिख रहा है जिसमें एट कॉर्नर पे एट एटम्स हो गए। अब जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे एज लेंथ हमने ए ली है, तो सपोज ये भी ए है, ये भी है, सभी एज लेंथ कितनी है, ए है, और दो एटम एक दूसरे के साथ नियरर टच होके रह गया। तो अगर इसकी रेडियस are है और इसकी भी रेडियस are है तो ये जो पूरा ए की वैल्यू है वो कितनी होगी, R plus R, that means two R होगी। अब ये तो क्यूब है तो इसका वॉल्यूम हमको चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, ए क्यूब करना पड़ेगा। तो ए क्यूब करेंगे तो ए की वैल्यू है टू are, तो हमारा जो वॉल्यूम होगा वो कितना होगा, two R cube, that means eight R cube होगा। अब सिंपल क्यूब यूनिट सेल के अंदर कितने एटम होते हैं, वन एटम होते हैं। लेकिन ये कैसे पता चला वन एटम, तो मैं आपको सिंपल बता दूं कि जो एट कॉर्नर होते हैं उसमें जो भी एटम रहा है उसका कितना वन बाई एट्थ पार्ट उस यूनिट सेल के अंदर होगा। तो eight corner multiply by one by eight, तो आंसर कितना आएगा, वन आएगा। इसलिए हमने यहाँ पे लिखा कि simple cube unit cell contain only one atom. अब एक एटम के वॉल्यूम की बात करें तो ये तो स्फेरिकल फॉर्म में है और स्फीयर का जो भी वॉल्यूम होता है वो कितना होता है, four by three pi R cube जितना। अब बात करें इक्वेशन packing efficiency की, तो packing efficiency को मैंने यहाँ पे पीई लिखा है, उसका मतलब क्या है, volume of one atom divided by volume of cubic unit cell multiply by hundred. मैंने यहाँ पे वन एटम इसलिए रखा है क्योंकि हम कौन से बात कर रहे हैं, सिंपल क्यूबिक के बारे में, जिसमें सिर्फ वन एटम होगा। अब इसका सॉल्यूशन करेंगे तो वॉल्यूम ऑफ वन एटम कितना होगा, four by three pi R cube divided by volume of cubic unit cell, तो वो कितना होगा, ए क्यूब, मतलब एट are cube जितना। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा fifty two point four percentage, जो packing efficiency किसकी है, सिंपल क्यूबिक की। अब जो नेक्स्ट है वो है body centre cubic. Body centre cubic में क्या होता है, एट कॉर्नर पे एट एटम तो होते हैं और बीच में यहाँ एक और एटम होता है जिसको हम बोलते हैं बॉडी सेंटर क्यूबिक स्ट्रक्चर। इसके अंदर हम ट्रायंगल ई एफ डी को देखें, यहाँ ई एफ डी है और इसके अंदर हमको देखना है ये बी, यहाँ पे राइट एंगल बनेगा, राइट, ये नाइन्टी डिग्री का होगा। तो अगर हम पाइथागोरस को अप्लाई करें तो B square is equal to क्या होगा, A square plus A square, that means B square is equal to क्या मिलेगा हमको, टू ए स्क्वायर मिलेगा। अब जो दूसरा ट्रायंगल है वो हम देखेंगे ट्रायंगल ए एफ डी, जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है ये ए, ये एफ और ये डी, ये यहाँ आपकी साइड है और ये पीछे की साइड पे है। इसको जरा ध्यान से समझना थ्री डायमेंशनल में। ट्रायंगल ए एफ डी के अंदर अगर हमको ये सी चाहिए तो सी की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पे देखो राइट एंगल यहाँ पे बनता है, so C square is equal to क्या होगा, A square plus B square होगा। अब हमको पता है बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, टू ए स्क्वायर, तो हम क्या करेंगे, इस बी स्क्वायर को रिप्लेस करेंगे टू ए स्क्वायर से, तो जो आंसर मिलेगा वो होगा C square is equal to A square plus two A square. A square plus two A square तो क्या हो जाएगा, थ्री ए स्क्वायर, तो सी स्क्वायर की वैल्यू मिलेगी हमको थ्री ए स्क्वायर मिलेगी। अब सी की जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी होगी, अंडर रूट थ्री ए जितनी होगी। अब इस ज्योमेट्री को ज़रा ध्यान से देखते और समझते हैं कि यहाँ पे जो सी है मतलब इतना एरिया यहाँ से लेके यहाँ तक, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, फोर are जितनी। क्यों फोर are जितनी होगी, क्योंकि देखो मैं यहाँ पे काउंट कराता हूँ, ये वन टू ये थ्री एंड फोर, ये एक की रेडियस are होगी तो one R, two R, three and four R, मतलब ये फोर रेडियस यहाँ पे कंबाइंड होगी तब जाके ये ए टू एफ मतलब ये सी मिलेगा हमको। तो मैंने क्या सीधा यहाँ पे लिखा है, C is equal to under root three A is equal to क्या, फोर are. तो ए को हम सब्जेक्ट बनाएंगे तो जो इक्वेशन मिलेगी वो कितनी होगी, four R upon root three होगी। अब इस न्यूमेरिकल को थोड़ा और आगे एक्सटेंड करेंगे क्योंकि हमको चाहिए packing efficiency, और packing efficiency के लिए हमको जानना पड़ेगा कि कितने एटम हो गए हमारे बॉडी सेंटर क्यूबिक स्ट्रक्चर के अंदर। अब हमको फाइंड आउट करना है कि बॉडी सेंटर क्यूबिक स्ट्रक्चर के अंदर कितने एटम हैं। तो जैसा कि हमने देखा कि एट कॉर्नर पे एट तो है, तो हमें क्या लिखना है, eight into one by eight, क्योंकि इसका वन बाई एट्थ पार्ट ही इस यूनिट सेल के अंदर ऑक्यूपाई होगा और बीच में यहाँ पे जो एक एटम है वो कंप्लीटली इसके अंदर आ जाता है, तो हमने वो पूरा वन लिखा। तो eight into one by eight plus one, तो आंसर कितना आएगा, टू आएगा। जैसा कि हमने लास्ट न्यूमेरिकल में किया था, एक एटम होता है तो उसका वॉल्यूम कितना होता है, four by three pi r cube, लेकिन यहाँ पे दो एटम है तो उन दोनों स्फीयर का जो वॉल्यूम होगा वो कितना होगा, two into four by three pi r cube होगा।
अब जैसा कि मेन क्वेश्चन हमारा है packing efficiency, तो उसकी इक्वेशन क्या है, volume of two atom divided by volume of cubic unit cell. आप ध्यान से देखिए, लास्ट जो केस था वहाँ आपने वन लिखा था क्योंकि वहाँ पे वन एटम था, लेकिन यहाँ पे कितने एटम है, दो एटम, इसलिए हमने क्या लिखा, टू एटम लिखा। अब दोनों वैल्यू हमारे पास है, like volume of two atom कितना होगा, तो two into four by three pi r cube, और volume of cubic unit cell तो ए की वैल्यू कितनी है, four r by root three, लेकिन हमें ये पूरा उसका क्यूब करना पड़ेगा तभी जाके क्या मिलेगा हमको, volume of cubic unit cell. तो हमें क्या करना पड़ेगा, four r by under root three का क्यूब करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो हमें जो आंसर मिलेगा वो होगा सिक्सटी एट परसेंट, जो है packing efficiency body centre cubic structure की। अब जो नेक्स्ट है वो है फेस सेंटर क्यूबिक। तो पहले ये देख लो कि ये फेस सेंटर स्ट्रक्चर कैसे बनता है। तो उसमें एट कॉर्नर पे एट तो हो गए, साथ में यहाँ हर एक फेस के बीच में एक एक और एटम भी हो गए जो डिवाइड हो गए दो यूनिट सेल के अंदर। तो आपको ट्रायंगल ए बी सी यहाँ पे देखना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है, और यहाँ पे ये जो है वो राइट एंगल बनेगा। तो बी की वैल्यू चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, b square is equal to ये ए स्क्वायर और साथ में ये भी कितना होगा, ए स्क्वायर होगा। तो बी की जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी होगी, अंडर रूट टू ए जितनी होगी। अब बी मतलब ये जो वैल्यू है वो कितनी होगी, फोर are होगी। क्यों? क्योंकि one r, two r, three r and four r. तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि b is equal to four r is equal to under root two a. Again हमें ए को सब्जेक्ट बनाना है, तो जो आंसर होगा वो कितना होगा, four r by under root two होगा। जैसा कि आपको ये फेस सेंटर क्यूब स्ट्रक्चर दिख रहा है, उसके अंदर कितने एटम्स ऑक्यूपाई हो गए, तो सीधा एट कॉर्नर पे एट है और उसका वन बाई एट पार्ट वहाँ पे आता है। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ eight into one by eight, और साथ में यहाँ पे टोटल सिक्स फेजेस है और हर एक फेज के अंदर एक एक एटम है जो आधा आधा डिस्ट्रीब्यूट है हर एक यूनिट सेल के अंदर। तो क्या लिखेंगे हम, six into one by two, तो इसका आंसर आएगा वन और इसका आंसर आएगा थ्री। तो टोटल कितने एटम यहाँ पे हो गए, फोर एटम्स हो गए। अगेन हमारी वही इक्वेशन packing efficiency की, volume of four atom divided by volume of cubic unit cell into hundred. जैसा आप लास्ट दो केस के अंदर आपने देखा है, पहले हमने वन किया था, फिर टू किया और अब फोर किया, क्योंकि यहाँ पे कितने एटम हो गए, फोर एटम हो गए, इसलिए हमने क्या लिखा, वॉल्यूम ऑफ फोर एटम। तो यहाँ पे फोर एटम है तो मैं क्या लिखूंगा, four into multiply by four by three pi r cube, जो बताएगा हमको वॉल्यूम ऑफ फोर एटम। अब volume of cubic unit cell के लिए क्या करना पड़ेगा, हमारे पास ए है तो इसका क्यूब, ए की वैल्यू कितनी है four r by under root two और उसका हम करेंगे क्यूब। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो इसका आंसर आएगा सेवेंटी फोर परसेंट। तो जो हमारा क्वेश्चन था simple cube, body centre cube and face centre cube, उन सभी की एफिशिएंसी हमने फाइंड आउट कर ली है।
I hope कि आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। और जो नेक्स्ट वीडियो होगा वहाँ पे हम वन पॉइंट वन वन से आगे बढ़ेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस चैनल के अंदर आपको सभी एक्सरसाइज का सॉल्यूशन यहाँ पे मिलने वाला है। आपकी जो भी राय है वो कमेंट में ज़रूर बताना। Thank you so much for watching. Bye and take care.